दोस्तों, Saudi अरबिया में एक नया फूड डिलीवरी ऐप आया है जिसका नाम है कीटा। अगर आप इस ऐप से फूड डिलीवरी करते हो तो आपको एक ऑर्डर का 21 Riyal जो है ये ऐप देता है। अगर आपको इसका अकाउंट बनाना है तो कैसे अकाउंट बना सकते हो, बिल्कुल आसान तरीका है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ।
मोबाइल फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करना है। ओपन होने के बाद सर्च बार पे क्लिक कर देना है। सर्च बार में आपको लिखना है Keeta Rider. Keeta Rider लिखने के बाद जो है आपको सर्च कर देना है और ये जो फर्स्ट वाली ऐप है इसी को आपको अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर लीजिएगा। तो चलिए जो है मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ। उसके बाद ओपन कर लेना है। ओपन होने के बाद दोस्तों कंटिन्यू कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे लोकेशन जो है आपको अलाउ कर देना है। मैं यहाँ पे अलाउ कर दिया। उसके बाद जो है Saudi अरबिया जो है आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद कंफर्म कर देना है। यहाँ पे इंग्लिश जो है सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद जो है आपको कंफर्म कर लेना है, ठीक है। कंफर्म करने के बाद जो है यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर के आगे जो है जीरो ज़रूर लगा लीजिएगा। मोबाइल नंबर डालने के बाद जो है कंटिन्यू कर देना है, आई मैं कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपके नंबर पे जो है वेरिफिकेशन कोड भेजा जाता है, वही वेरिफिकेशन कोड जो है आपको डाल देना है। मेरा आ चुका है तो चलिए जो है वेरिफिकेशन कोड में डाल देता हूँ। तो ऑटोमेटिक जो है कोड ले लेता है, यहाँ पे लोड हो जाता है। उसके बाद जो है स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो कीटा का जो है वेबसाइट ओपन होता है। तो यहाँ पे आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको डालना है। यहाँ पे प्लीज़ सेलेक्ट your nationality, तो इसी पे आपको क्लिक करके आपको जहाँ से भी हो, तो मैं इंडिया जो है इंडिया सेलेक्ट कर देता हूँ, कंफर्म कर देता हूँ। जैसे यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट करके कंफर्म करता हूँ तो यहाँ पे प्लीज़ सेलेक्ट your identity, तो यहाँ पे आपको जो है नॉन Saudi रख लेना है क्योंकि आप Saudi नहीं हो। और यहाँ पे प्लीज़ सेलेक्ट व्हीकल टाइप, तो यहाँ पे अगर आप कार से करना चाहते हो तो कार जो है सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मैं कार सेलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि मेरे पास कार है। और यहाँ पे जो है पूछेगा कि आपका खुद का गाड़ी है कि आपका नहीं है, तो यहाँ पे नॉट द व्हीकल ओनर, तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। Please select your work city, तो यहाँ पे अलखर्ज रियाद बता रहा है, तो यहाँ पे अलखर्ज जो है सेलेक्ट करके कंफर्म कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पे प्लीज़ इंपोर्ट your email, तो आपको जो है अपना ईमेल आईडी जो है डाल देना है। यहाँ पे मैं ईमेल आईडी डाल दिया। उसके बाद नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद एकामे पे क्लिक कर देना है। एकामे पे आप जैसे क्लिक करते हो तो अपना एकामे का फ़ोटो जो है अपलोड कर देना है। अपलोड पे आप जैसे क्लिक करोगे तो आपका जो है फ़ोन का गैलरी ओपन होता है, तो यहाँ पे अलाउ कर देना आपको। उसके बाद अलाउ कर देना है और आपका जो है एकामे का फ़ोटो जो है सेलेक्ट करके कंफर्म कर देना है। तो यहाँ पे जो है मैंने फ़ोटो एकामे का सेलेक्ट कर लिया, यहाँ पे कंप्लीटेड पे क्लिक कर दिया।
जैसे मैं कंप्लीट इस पर क्लिक करूँगा तो जो है मेरा फ़ोटो यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। थोड़ा टाइम लेता है, अपलोड हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको अपना फर्स्ट नेम डाल देना है, अपना जो है इकामे पे नाम है वो डाल दीजिएगा। डालने के बाद जो है आपको यहाँ पे सर नेम डाल देना है। तो चलिए जो है मैं सर नेम सर नेम डाल देता हूँ। तो यहाँ पे सर नेम मैंने डाल दिया। डालने के बाद जो है जन्म डेट आपको सेलेक्ट कर लेना है, जो आपके इकामे पे जन्म डेट है वही डाल दीजिएगा, कंफर्म कर दीजिएगा। यहाँ पे जेंडर जो है मेल सेलेक्ट कर लीजिएगा। चलिए जो है मेल जो है सेलेक्ट कर लिया। इकामा नंबर आपको डाल देना है। तो यहाँ पे जो है मैं इकामा नंबर डाल दिया। डेट ऑफ एक्सपायर डेट, तो जो आपका इकामा एक्सपायर डेट है वो यहाँ पे डाल देना है। डालने के बाद कंफर्म कर देना है। उसके बाद सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे थोड़ा टाइम आपको इंतज़ार करना है। उसके बाद सेल्फी पे आपको क्लिक कर देना है। सेल्फी पे आप जैसे क्लिक करोगे तो आपको जो है अपना एक फ़ोटो डालना है। कैमरे वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपका फ़ोन का गैलरी जो है ओपन हो जाता है। तो चलिए जो है मैं अपना एक कोई भी फ़ोटो जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक फ़ोटो जो है सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद जो है कंप्लीटेड पे क्लिक कर देता हूँ। चलिए जो है यहाँ पे क्लिक कर दिया। उसके बाद जो है मेरा फ़ोटो जो है अपलोड होता है। उसके बाद सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे मैं सबमिट पे क्लिक कर दिया। ड्राइवर लाइसेंस, तो यहाँ पे जो है आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है अपना ड्राइविंग लाइसेंस का जो है यहाँ पे फ़ोटो अपलोड कर देना है। तो मैं जो है अपना ड्राइविंग लाइसेंस का फ़ोटो जो है यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद जो है कंप्लीटेड पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों नीचे जो है ड्राइवर लाइसेंस नंबर, तो यहाँ पे आपको जो है ना अपना ड्राइविंग लाइसेंस का नंबर डाल देना है। उसके बाद डेट ऑफ एक्सपायरी डेट, अपना ड्राइविंग लाइसेंस का एक्सपायरी डेट डाल देना है। उसके बाद सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे व्हीकल रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक कर देना है। चलिए यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो अपना गाड़ी का जो इस्तेमारा होता है, गाड़ी का डॉक्यूमेंट, वो इस्तेमारे का जो है फ़ोटो आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। तो यहाँ पे चलिए जो है मैं अपना गाड़ी का इस्तेमारा जो है, जो फ़ोटो है उसको सेलेक्ट करता हूँ और कंप्लीटेड पे क्लिक कर देता हूँ, जो है सेलेक्ट हो जाता है। उसके बाद बाइक लोड रहा है, यहाँ पे लोड ले रहा है। उसके बाद जो है बाइकल प्लेट नंबर, तो जो आपका गाड़ी का नंबर प्लेट है ना यहाँ पे एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद जो है सीक्वेंस नंबर, सीक्वेंस नंबर आपके इस्तेमारे पे मिल जाएगा, फोटो में दिखाई दे रहा होगा तो वो डाल दीजिएगा। उसके बाद जो है सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। सबमिट पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको जो है नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे पूछ रहा है do you have delivery experience, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो यस कर दीजिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा। मैं यस कर दिया। यहाँ पे जो है शेड्यूल पूछ रहा है तो शेड्यूल जो है कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ में जो है शेड्यूल शेड्यूल जो है सेलेक्ट कर लिया, नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। चलिए यहाँ पे उसके बाद जो है नेक्स्ट पे मैं क्लिक कर दिया। नेक्स्ट पे आप जैसे कि सेफ्टी गाइडलाइंस, इस पे आप जैसे क्लिक करोगे तो आप पढ़ लीजिएगा। उसके बाद I have read, इस पे आपको क्लिक कर देना है, सबमिट कर देना है। तो जितने भी आपको ऑप्शन मिलेगा ना सब पे जो है चेक कर लेना और सबमिट कर देना है। उसके बाद जो है आपको I have read पे क्लिक कर देना है, रीड पे। उसके बाद जो है जितने भी ऑप्शन आपको दिखाई दे रहेंगे, जितने ऑप्शन हैं उसी पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद जो है दोबारा से आपको जो है यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा कन्फर्म का। जैसे कि आपका जो है कंप्लीट हो जाएगा तो उसके नीचे आप देखेंगे कन्फर्म का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे तीन ऑप्शन जो है कंफर्म हो चुका है। इस खाली ऑप्शन पे क्लिक करके आपको सबमिट कर देना है। उसके बाद कंप्लीटेड हो चुका है। उसके बाद अंडर रिव्यू स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है।
एक से चौदह दिन जो है टोटल लगता है। चौदह दिन के अंदर जो है आपका अकाउंट जो है ओपन हो जाएगा, आपको जो है ईमेल भेज दिया जाता है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम होता है तो इस वीडियो में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको कमेंट के जरिए बता दूंगा। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो यार प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए दोस्तों यहीं करते हैं वीडियो को समाप्त, फिर मिलेंगे आप लोगों से कुछ नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।